एक घने जंगल में एक बड़ा सा पेड़ था, जिसमें तीन बंदर रहा करते थे। वे आपस में खुश थे, लेकिन एक दिन एक शेर और लोमड़ी साथ में पास की एक गुफा में रहने लगते हैं। की वजह से तीनों बंदर घबरा गए और वे सोचने लगे कि शेर वहाँ से चला जाए।
Oh no!
ऐसे में उन्होंने शेर से बात करने की सोची। तीनों बंदर शेर के पास गए और उन्होंने बोला, आप यहाँ से चले जाएँ, क्योंकि यह हमारा स्थान है। हम यहाँ रहते हैं और हम नहीं चाहते कि कोई और खतरनाक शेर यहाँ आकर रहे। यह सुनते ही शेर ने जवाब दिया, मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। अब मैं, अब से ये मेरा स्थान है और मैं इसे नहीं छोड़ने वाला।
Oh no!
मैं और लोमड़ी यही रहेंगे और तुम जो चाहे कर लो। मैं तुमसे वादा करता हूँ, जब तक तुम लोग मुझे परेशान नहीं करोगे, मैं तुम्हें परेशान नहीं करूँगा। शेर के साथ लोमड़ी ने भी कहा, हाँ, अब से यह हमारा स्थान है और हम यहीं रहेंगे, यहाँ से नहीं जाएँगे। ऐसे में बंदर और भी ज़्यादा घबरा गए और उन्होंने फिर कहा, लेकिन यहाँ रहेंगे तो हमारे कूदने से आपको दिक्कत होगी, इसी बात का हमें डर है। बंदरों की विनती करने पर भी शेर नहीं माना और वह उसी जगह रहने लगा।
Ah. <laughs> No, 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 Kevin. Mina dua. Spita.
Mina dua, mina dua.
अब बंदर वहाँ से चले गए और पेड़ पर जाकर बैठ गए।
Bakao! Ah!
बंदर आपस में सोचने लगे कि किस तरह से उन्हें वहाँ से हटाया जाए,
Banana.
नहीं तो उनकी मुसीबत बढ़ सकती है। बंदरों ने उन्हें परेशान करने के बहुत से प्रयास किए ताकि वे शेर को वहाँ से भगा सकें, लेकिन
Ah. <laughs> No, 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 Kevin. Mina dua. Spita.
Mina dua, mina dua.
शेर वहाँ से जाने का नाम ही नहीं ले रहा था।
Bakao!
एक दिन शेर ने लोमड़ी को आदेश दिया, यहाँ से चलकर नदी की तरफ जाना
Ah!
Banana.
और वहाँ जाकर पानी पीना मेरे लिए बहुत मेहनत का काम हो गया है, तो आज से मेरे लिए पानी लेकर आओगी और एक बड़े से बर्तन में यहाँ रख दोगी। शेर की बात सुनकर लोमड़ी ने कहा, जी हुजूर, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा करूँगी। इसके बाद लोमड़ी एक बड़े से बर्तन में पानी भरकर रखने लगी। वो रोज उठकर नदी से पानी भरकर लाती और बर्तन में भर देती।
तभी बंदर मौका देखकर पेड़ से उतरते और उस बर्तन का सारा पानी नीचे फेंक दिया करते थे। वहाँ रहते थे, वो ऊंचाई में था और नीचे खाली ज़मीन थी।
Oh no!
बंदर पानी को नीचे फेंक कर वापस पेड़ पर चढ़ गए। तभी शेर गुफा से निकला और उसने देखा कि बर्तन खाली है। ऐसे में वो गुस्सा होकर लोमड़ी के आने का इंतज़ार करने लगा।
Oh no!
जैसे ही लोमड़ी वापस आई, तब शेर ने उसे चिल्लाकर कहा, तुमने अभी तक पानी नहीं भरा। लोमड़ी ने कहा, मैंने इसमें पानी भरा था, लेकिन शायद ये गर्मी के चलते सूख गया होगा। मैं कल से इससे ज़्यादा पानी भर दूँगी। अगले दिन लोमड़ी ने उस बर्तन में और भी ज़्यादा पानी भर दिया। फिर वहाँ से चली गई। फिर से बंदर आए और उन्होंने उसका पानी नीचे फेंक दिया। शेर गुफा से निकला और उसने बर्तन खाली देखा। खाली बर्तन देख शेर फिर से गुस्सा हो गया और लोमड़ी के आने पर उसे ज़ोर से चिल्लाकर बोला, तुम कामचोर हो गई हो, आज भी तुमने पानी नहीं भरा। वो दूसरी तरफ़ बंदर ये सब देखकर बेहद खुश हो रहे थे और इस सब का आनंद ले रहे थे। ऐसे में लोमड़ी सोचने लगी, मैं तो हर दिन पानी भरती हूँ, लेकिन ये पानी जाता कहाँ है? कल मैं इसमें पानी भरकर छुपकर देखूँगी कि पानी कहाँ चला जाता है। लोमड़ी ने अगले दिन वही किया। वो उस बर्तन के पानी, वो उस बर्तन में पानी भरी और जाकर एक पेड़ के पीछे छुपकर देखने लगी। उसने देखा कि बंदरों ने सारा पानी नीचे फेंक दिया है।
Oh no!
ये देखते ही लोमड़ी को बहुत गुस्सा आया और वो सीधे शेर के पास गई और लोमड़ी ने शेर को सारी बात बताई। शेर ये जानकर उस लोमड़ी से कहा, तुम कल से दो अलग अलग बर्तन में पानी भरकर रखना। एक बर्तन बाहर रख देना और एक बर्तन गुफा के अंदर, ताकि बंदरों को लगता रहे कि वे हमें परेशान कर रहे हैं। लोमड़ी ने वैसा ही किया। वो बर्तन बाहर रखती गई, वो एक बर्तन बाहर रखती और उसमें पानी भर देती और दूसरा बर्तन गुफा के अंदर रख देती। बंदर आते और बाहर रखे हुए बर्तन में से पानी नीचे फेंक देते। कुछ दिनों तक यही चलता रहा और बंदरों को लगने लगा कि उसकी हरकतों से परेशान क्यों नहीं हो रहा शेर। तभी उन लोगों ने देखा कि शेर शिकार के लिए जाता है और तुरंत शिकार को पकड़कर ले आता है। बंदर सोच में पड़ गए कि शिकार करने में तो बहुत समय लगता है, लेकिन ये शेर इतना जल्दी शिकार कैसे कर लेता है।
बंदर शेर के पास जाते हैं और पूछते हैं, हम आपको इतना परेशान करते हैं, फिर भी आप हमें परेशान नहीं करते? तभी शेर ने उन्हें बताया, तुम जो पानी नीचे फेंकते थे, उसके अलावा भी हमारे पास पानी रहता था, जो हमारी गुफा के अंदर है। हम उसे पीकर काम चलाते हैं और तुम जो पानी नीचे फेंकते थे, उसी वजह से नीचे तालाब बन गया है। वहाँ उस पानी को पीने के लिए बहुत सारे जानवर आते हैं, जिन्हें हम बड़ी आसानी से पकड़ लेते हैं। इसी वजह से मुझे शिकार करने में भी समय नहीं लगता। तुम्हारी वजह से मेरा जीना और आसान हो गया है। ये सुनकर वे तीनों बंदर समझ चुके थे कि उनकी तरकीब काम नहीं कर रही।
कहानी अगर पसंद आए तो इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।